हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम यहाँ पे होम मेन्यू के clipboard group को देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं होम मेन्यू को। तो ये है हमारा होम मेन्यू। फर्स्ट जो मेन्यू है हमारा फाइल मेन्यू था, जो कि हम कवर कर चुके हैं अपनी प्रीवियस वीडियो में। ये अगर आपको देखना है तो हम अपने आई बटन में यहाँ पे आपको सजेस्ट कर देंगे जिस वीडियो को। तो नेक्स्ट मेन्यू आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं, जो कि हमारा होता है होम मेन्यू। तो यहाँ पे आप होम मेन्यू, ये जो है आपका डिफ़ॉल्ट मेन्यू होता है। होम मेन्यू ही आपको ओपन होकर मिलेगा जब भी आप MS Word को ओपन करते हो। तो यहाँ पे आपका डिफ़ॉल्ट जो मेन्यू होगा वो आपको होम मेन्यू ही ओपन होके मिलेगा। इसके अंदर फर्स्ट जो ग्रुप दे रखा है वो दे रखा है आपको clipboard group, सेकंड दे रखा है फॉन्ट ग्रुप, थर्ड जो दे रखा है वो दे रखा है आपको पैराग्राफ ग्रुप, और फोर्थ दे रखा है आपको स्टाइल ग्रुप, एंड फिफ्थ जो दे रखा है यहाँ पे दे रखा है आपको एडिटिंग ग्रुप। तो यहाँ पे टोटल आपको फाइव ग्रुप्स दे रखे हैं। आज की वीडियो में हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं clipboard group की चारों कमांड्स को। तो हम इसको प्रॉपर डिटेल में देखेंगे, तो आप देखते रहिए यहाँ पे अपना वीडियो को। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने में सबसे पहले देखो यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है आपको कट का, यहाँ पे दे रखा है कॉपी का, और यहाँ पे दे रखा है format-painter का, और यहाँ पे दे रखा है आपको पेस्ट ऑप्शन। तो ये चार कमांड है टोटल। सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे कुछ टेक्स्ट ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करने के लिए हमें एक फंक्शन दे रखा होता है, इक्वल करके आप यहाँ पे लिखोगे R A N D, bracket start shift के साथ लगाना है और ब्रैकेट क्लोज। देन आप यहाँ पे इंटर प्रेस कर देना। इंटर प्रेस करते ही यहाँ पे कुछ टेक्स्ट आ जाएगा। MS Word के अंदर ये जो है आपको दो फंक्शंस दे रखे हैं, एक दे रखा है आपको इक्वल करके आर ए एन डी और एक दे रखा है लोरेम, वो भी हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा टेक्स्ट जो है आ चुका है। अभी ये जो कमांड है ना हमारी clipboard group की, जो आपकी कट एंड कॉपी कमांड है, ये आपकी तभी हाईलाइट होगी जब आप टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लोगे। तो अभी हमने यहाँ पे टेक्स्ट सिलेक्ट नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे आपका ये जो कमांड है हाईलाइट नहीं हो रही है। तो यहाँ पे आप जैसे ही टेक्स्ट को सिलेक्ट करोगे, टेक्स्ट सिलेक्ट करते ही आप यहाँ पे देखोगे कमांड्स जो है हाईलाइट हो गई हैं। आप यहाँ पे जाके देखो कट और कॉपी जो है आपका हाईलाइट हो गया है, बट पेस्ट जो है आपका ऑप्शन तब हाईलाइट होगा जब यहाँ पे आप या तो कट कर लोगे या फिर कॉपी कर लोगे। कट का मतलब सिंपल, जैसे आप अपने मोबाइल के अंदर डेटा को मूव करते हो ना, एक जगह से दूसरी जगह पे रखते हो, ऐसे यहाँ पे आप टेक्स्ट को कट करके किसी अनअदर जगह पे रख सकते हो। तो यहाँ पे आप कट का यूज़ करोगे। अभी आप यहाँ पे कंट्रोल प्लस एक्स भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ से हम डेटा को कर देते हैं कट। तो यहाँ पे हमने जैसे डेटा को कट किया, देखो यहाँ से जो डेटा था वो आपका मूव हो चुका है, और ये आपका किस में स्टोर हो गया, ये आपका क्लिप बोर्ड मेमोरी के अंदर स्टोर हो चुका है। इसे आप यहाँ पे पेस्ट करना चाहते हो, जहाँ पे भी आप अपना कर्सर रख लेना, जहाँ पे आप इसे पेस्ट करना चाहते हो। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, मेरे को यहाँ पे वो डेटा चाहिए। अब देखो जैसे ही मैंने यहाँ पे कट किया ना, तो कट करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे पेस्ट का जो ऑप्शन है वो आपका हाईलाइट हो गया है। अभी हम यहाँ पे सारे ऑप्शन को कवर करने वाले हैं, बट अभी देखो आप नॉर्मली अगर पेस्ट करते हो ना यहाँ से, तो यहाँ पे आप पेस्ट करोगे, देखो यहाँ पे आपको पेस्ट करना है, तो आप कंट्रोल प्लस वी भी कर सकते हो या फिर आप डायरेक्टली यहाँ से इसको पेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो हमारा डेटा जो है आ चुका है। तो ये सिंपल आपका पेस्ट था, ठीक है। इसके बाद हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, copy दे रखा है। तो मैंने ये डेटा जो है यहाँ से कर लिया है copy, सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपकी कट एंड copy जो है हाईलाइट हो जाएंगे कमांड्स। तो यहाँ पे आपको देखो ये रहा copy का सेकंड जो है कमांड, ये है copy. तो copy का मतलब क्या होता है, जो डेटा आपने सेलेक्ट कर रखा है उस डेटा को आप copy करके किसी अनदर जगह पे प्लेस करना चाहते हो। यहाँ पे इसकी डेफिनेशन भी आ रही है, put a copy of selection. तो यहाँ पे आप डेफिनेशन भी पढ़ सकते हो। इसको आपको copy कर लेना है, आप कंट्रोल प्लस सी भी कर सकते हो copy करने के लिए। Copy मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब जहाँ पे आप अपना कर्सर रखोगे ना, जहाँ पे आपको पेस्ट करना है वहाँ पे अपना कर्सर रख लेना और यहाँ पे आप इसे कर सकते हो पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद हम गए यहाँ पे और यहाँ पे हमें कर देना है पेस्ट। तो देखो पेस्ट करते ही यहाँ पे हमारा जो डेटा है वो सारा का सारा यहाँ पे आ चुका है। ये जो clipboard group होता है ना, clipboard group की अपनी एक मेमोरी होती है जिसके अंदर ये सारे डेटा को स्टोर करके रखता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप क्लिक करना, ये जो है आइकन, इस पर छोटा सा आइकन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप क्या करोगे, डायलॉग बॉक्स आपको ओपन होकर मिल जाएगा clipboard का। तो देखो यहाँ पे हमने जो डेटा copy कर रखा है वो डेटा यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है। इसको आप यहाँ पे डायरेक्टली भी पेस्ट कर सकते हो। ये रहा आपका ऑप्शन, अपना कर्सर वहाँ पे रखो और यहाँ पे आप इसको डायरेक्टली क्या कर सकते हो, पेस्ट कर सकते हो। तो जैसे ही आप यहाँ से पेस्ट करोगे, पेस्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो डेटा जो है दोबारा से आपका पेस्ट हो गया है। नेक्स्ट जो हमें कमांड दे रखी है इसके अंदर, यहाँ पे एक ये देख लेते हैं हम पहले format-painter. तो यहाँ पे आपको दे रखा है format-painter, इसको हम हटा देते हैं यहाँ से clipboard group को, ठीक है। तो यहाँ पे हमें दे रखा है format-painter. देखो format-painter क्या करता है, फॉर्मेटिंग्स को copy करता है। तो अभी हमने यहाँ पे कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं कर रखी है। यहाँ पे आप नेक्स्ट ग्रुप जो आपको दे रखा है, यहाँ पे ये जो है फॉन्ट ग्रुप, ये आपका फॉर्मेटिंग ग्रुप कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो सारी कमांड्स है ना, bold, italic, underline, superscript, subscript, ये सारी चीज़ें किस में आती हैं, ये आती हैं आपकी फॉर्मेटिंग ग्रुप के अंदर। तो अभी हम यहाँ पे सिंपल सी फॉर्मेटिंग कर लेते हैं किसी टेक्स्ट की। तो मैं यहाँ पे कुछ लिख देता हूँ जिसको हम फॉर्मेट करेंगे। मैंने यहाँ पे लिख दिया सिंपल वर्ड, मैंने यहाँ पे वर्ड लिख दिया है। इसको सिलेक्ट करना है आपको, सिलेक्ट आप सिंपली माउस से कर सकते हो। यहाँ पे आपको लेफ्ट क्लिक करके ऐसे सिलेक्ट करना है और ये आपका सिलेक्ट हो गया है। सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से थोड़ा सा इसे फॉर्मेट कर लो। मैंने यहाँ पे कमांड्स बोल्ड इटैलिक कर दिया, इसको बोल्ड कर दिया, इटैलिक कर दिया, अंडरलाइन कर दिया और मैंने इसको हाईलाइट भी कर दिया। हमने जो फॉर्मेटिंग है यहाँ पे, ये फॉर्मेटिंग ना हमें किसी दूसरे कंटेंट पे अप्लाई करनी है, तो आप यहाँ पे सिंपली क्या यूज़ कर सकते हो, format-painter का यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको शॉर्टकट की भी दे रखी है format-painter को copy करने के लिए, control plus shift plus C है। Copy करने के लिए यहाँ पे आप माउस लेके जाओ, ये खुद से बता देगा। format-painter को copy करने के लिए control plus shift plus C, बाकी आप यहाँ से भी इसे copy कर सकते हो। अभी copy हो गया है। यहाँ पे क्या हुआ है, फॉर्मेटिंग copy हुई है। देखो यहाँ पे ब्रश का जो सिंबल है चेंज हो गया, ब्रश आ गया ऑटोमेटिकली आइकन के साथ। तो यहाँ पे आप जिस भी टेक्स्ट पे आप सिलेक्ट करोगे ना, सिलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिकली वो वाली फॉर्मेटिंग यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी जो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करी थी। तो देखो यहाँ पे जो वाली सेम फॉर्मेटिंग यहाँ पे अप्लाई हो गई, बट ये टेक्स्ट वही रहेगा जो आपका पहले था, चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फॉर्मेटिंग होगी। इस ग्रुप को हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। ये वाला जो हमारा फॉन्ट ग्रुप है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अभी हम यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस को देख लेते हैं जो कि हमें यहाँ पे दे रखे हैं पेस्ट स्पेशल के अंदर।
तो यहाँ पे सिंपल आपको देखो तीन ही ऑप्शन दे रखे हैं, एक दे रखा है फॉर्मेटेड टेक्स्ट, एक दे रखा है एचटीएमएल फॉर्मेट और एक दे रखा है अनफॉर्मेटेड यूनिकोड टेक्स्ट। तो देखो मैं इन चीज़ों को आपको समझाने के लिए एक विकीपीडिया ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से हमने ओपन कर लेना है एक विकीपीडिया। मैं अपने ब्राउज़र में आ गया हूँ। ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, हमने लिख देना है विकीपीडिया। विकीपीडिया यहाँ पे मैंने कुछ भी लिख दिया, यहाँ पे आ गया है। अब इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद हम यहाँ से कुछ टेक्स्ट कॉपी कर लेते हैं। तो मैं इसको हटा देता हूँ। ये मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया, लेफ्ट क्लिक करके। सेलेक्ट करने के बाद मैंने इसको कर लिया है कॉपी कंट्रोल सी के साथ। अब हमें जाना है अपनी वर्ड की फ़ाइल के अंदर और यहाँ पे हम आ गए हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें करना है सिंपल यहाँ पे पेस्ट। तो देखो यहाँ पे जो मैंने टेक्स्ट है ना उसको पेस्ट कर दिया है। अभी ये नॉर्मल पेस्ट हुआ है, इसमें देखो आप यहाँ पे हाइपर लिंक्स भी लगे हुए हैं जिनको आप कंट्रोल के के साथ ओपन कर सकते हो। यहाँ यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो ये ब्लैक कलर का टेक्स्ट है, यहाँ पे आप क्लिक कर दो तो कुछ भी चेंजेस नहीं होने वाले हैं। अगर आप ब्लू कलर के टेक्स्ट पे कंट्रोल के साथ क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका जो है ये हाइपर लिंक है, तो ये आपका एक और पेज ओपन करके आपको दिखा देगा। तो यहाँ पे इन लिंक्स को आपको, ये लिंक आपको नहीं चाहिए तो आप क्या करोगे, यहाँ पे सिंपल अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट का यूज़ कर लोगे। मैं भी आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप जाओगे clipboard group के अंदर और यहाँ पे जाओगे पेस्ट के अंदर, पेस्ट स्पेशल पे जाना और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन ये मिल रहे हैं। तो आपको क्या करना है, एच टी एम एल फॉर्मेट को छोड़ के यहाँ पे हमें कर देना है क्लिक पेस्ट स्पेशल पे और देन आपको क्या करना है, ओके कर देना है। यहाँ से ओके करोगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो अभी जो है वो ब्लू कलर का जो टेक्स्ट आ रहा था वो यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो ये होता है आपका पेस्ट स्पेशल के अंदर। अभी यहाँ पे आपको देखो एक और चीज़ दे रखी है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ दोबारा से। कंट्रोल प्लस सी आप करोगे यहाँ पे कॉपी के लिए, कॉपी जो है हमारा हो गया है डेटा। अभी हमको क्या करना है, देखो यहाँ पे आपको कुछ और ऑप्शंस मिल जाते हैं। मैंने कर्सर यहाँ पे प्लेस कर दिया है। अब हम जाएंगे यहाँ पे पेस्ट स्पेशल के ऊपर, तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद पेस्ट स्पेशल में जाना है। अब देखो यहाँ पे ऑप्शंस और एक्स्ट्रा आ गए हैं। सबसे पहले आ रहा है आपका यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखो इसको जो टेक्स्ट है ना इसको ऑब्जेक्ट बना दिया जाएगा। अब आप यहाँ पे देखो ये जो टेक्स्ट है ना ये नॉर्मल टेक्स्ट नहीं है, ये ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ से आप इसको इसकी हाइट वगैरह को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। इस पर आप डबल क्लिक करोगे ना तो स्पेशल वेब पेज में भी ओपन हो जाएगा। देखो यहाँ पे स्पेशल वेब पेज में ओपन हो गया है। तो इस तरीके से आप इसको एडिट भी कर सकते हो अलग से अगर एडिट करना है तो यहाँ पे तो नहीं कर पाओगे, डबल क्लिक करोगे यहाँ पे एडिट इसको कर सकते हो। यहाँ से हम इसको कर देते हैं क्लोज। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, तो हमने कॉपी तो कर ही रखा है, अभी हम यहाँ पे करते हैं अपना कर्सर प्लेस और नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं पेस्ट स्पेशल के अंदर जाके। यहाँ पे जाना है पेस्ट स्पेशल में और यहाँ पे आपको दे रखा है फॉर्मेटेड टेक्स्ट आरटीएफ। ये सिर्फ WordPad की तरह जो आपका नॉर्मल टेक्स्ट होता है उसमें चला जाएगा। ये है आपका अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट। तो यहाँ पे आप नॉर्मली क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके करोगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो टेक्स्ट है उसमें कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप वर्क कर सकते हो। अभी हमें ना इस टेक्स्ट को एज ए इमेज पेस्ट करना है, कॉपी कर लेना है राइट क्लिक करके, यहाँ से कॉपी कर सकते हो। कॉपी हो गया है। कॉपी होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है clipboard group के अंदर पेस्ट पे, और यहाँ पे पेस्ट स्पेशल के अंदर यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है पिक्चर एनहांस्ड मेटा डेटा पे, और यहाँ पे आप क्या कर दोगे, ओके कर दोगे बस। ओके करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे ये जो है आपका एज ए पिक्चर ट्रीट हो रहा है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो अभी ये एज ए पिक्चर ट्रीट हो रहा है। आप इसे इसकी हाइट वगैरह इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो, देखो इस तरीके से। इसको आप रोटेट भी करा सकते हो इस तरीके से, क्योंकि हम पिक्चर को इजीली रोटेट करा सकते हैं। तो इसी के साथ हमारा जो clipboard group है उसके सारे ऑप्शंस डिटेल्ड में कंप्लीट हो गए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर सकते हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।